सब्सक्राइब कीजिए sanskrit darshan चैनल को और नोटिफिकेशन घंटी को दबाएं, जिससे संस्कृत से संबंधित video आपको सबसे पहले प्राप्त हों।
sanskrit darshan चैनल में आप सभी का स्वागत है। कारक प्रकरण चल रहा है और हम आज panchami vibhakti के बारे में शुरू करने जा रहे हैं। ठीक है, चतुर्थ विभक्ति को हमने अच्छे से जाना और ये उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको भी अच्छे से समझ में आ गया होगा। आज से panchami vibhakti लेंगे, एक सूत्र ले लेते हैं, फिर इसमें चर्चा करेंगे। ध्रुवम अपाये अपादानम, ध्रुवम अपाये अपादानम, तीन शब्द हैं इसमें। panchami vibhakti के बारे में हमने जब कारक सीखी थे शुरू में, तो उसमें बताया था कि जो अलगाव की स्थिति होती है, जिससे पृथक हुआ जाता है, उसमें panchami vibhakti का प्रयोग किया जाता है। अब हम सूत्र के माध्यम से भी थोड़ा सा जानेंगे। ये सूत्र देख लेते हैं पहले थोड़ा इसमें। ध्रुवम अपाये अपादानम, ठीक है। ध्रुव का मतलब होता है अचल, मैं इनकी व्याख्या भी समझाऊंगा बड़े अच्छे से। अपाय का मतलब होता है विश्लेष, ठीक है। ये विश्लेष जो होता है इसका मतलब होता है पृथक, अलग होना, है ना। अब थोड़ी सी इसमें मैं बातें समझा दूं। संज्ञा को मैं एक प्रकरण चला दिया है मैंने, संज्ञा प्रकरण, उसमें मैंने बताया है कि मैं जो कारक प्रकरण चला रहा हूं या कारक प्रकरण जो चल रहे हैं उसमें जो संज्ञा सूत्र होते हैं उनको भी मैं बताता चलता हूं। संज्ञा का मतलब मैंने वहां भी बताया है, मतलब होता है नाम, ठीक है। अब जो संज्ञा है इसकी अपादान संज्ञा होती है, लेकिन होती किसकी है ये थोड़ा सा विचार करेंगे। अचल जो है विश्लेष संज्ञा, अब यहाँ तीन शब्द तो मिल गए, लेकिन इसको अगर थोड़ा सा व्याख्या करें तब समझ में आएंगी कि ये इन शब्दों का प्रयोग कैसे होगा। जो वस्तु स्थिर है, एक वस्तु है जो स्थिर है, उससे कोई कोई भी वस्तु अलग होती है, विश्लेषण होती है, पृथक होती है, इसका मतलब होता है अलग होना। एक चीज और लिख दूं इसको, है ना, अलग अलग होती है तो ध्रुवम जो अचल वस्तु है उसकी अपादान संज्ञा हो जाती है। एक बात और, एक बार और समझाऊंगा, थोड़ा ध्यान देंगे। ध्रुव जो है, जो अटल वस्तु है, या यूं मानिए कि अटल यहां कुछ है ही नहीं, अचल कुछ है ही नहीं, बस एक चीज इसमें याद रखना, जिससे वस्तु कोई अलग हो, जिससे अलग हो वो ध्रुव कहलाती है। बस इतना याद रखना है, बहुत सरल तरीका है। जो वस्तु का स्थान है जहां से वस्तु अलग अलग होती है वो ध्रुव है। उसके विश्लेष में यानी अलग होने में, वस्तु जब अलग हो रही है तो उस ध्रुव में अपादान संज्ञा हो जाती है। एक छोटा सा उदाहरण देखिए, जो लगभग सभी देते हैं उदाहरण, उसी को मैं बताऊंगा क्योंकि सरल सरलतम विधि से ही शुरू करनी चाहिए चीजें। वृक्ष से पत्ता गिरता है तो वृक्ष जो है वो क्या है, वृक्ष हो गया ध्रुव, उससे पत्ता जो है वो अलग हो रहा है, विश्लेष हो रहा है उसका। तो पंचमी किसमें होगी, अपादान संज्ञा किसकी होगी, वृक्ष की होगी। क्यों? क्योंकि वृक्ष तो अचल है, वहां से पत्ता अलग हो रहा है, ठीक है। तो अपादान संज्ञा हमें किसकी हो गई, ये ध्रुव की हो गई। ध्रुव मतलब जिससे वस्तु अलग हो, अचल के और चल के चक्कर में हमें पड़ना ही नहीं है, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि चल वस्तुएं हैं उसमें भी ध्रुव मान लिया जाता है। जैसे दौड़ते हुए घोड़े से गिरता है, अब घोड़ा तो दौड़ रहा है, अचल तो नहीं है, लेकिन वहां से कोई सवार अलग होता है घोड़े से, तो घोड़ा वहां पर ध्रुव का काम करेगा और उसकी अपादान संज्ञा हो जाएगी, उससे अपादान पंचमी से पंचमी विभक्ति का प्रयोग कर लिया जाएगा। अब देखिए थोड़ा सा और बताता चलूं, यहां ये जो सूत्र है ध्रुवम अपाय अपादानम, ये संज्ञा विधायक सूत्र है। ये संज्ञा करेगा किसकी, ध्रुव की, अर्थात अचल की। ऐसी वस, जो वस्तु है जिससे अलग हो रहे हैं उसकी संज्ञा करेगा। लेकिन panchami vibhakti आएगी अपादाने पंचमी, इस सूत्र से panchami vibhakti का प्रयोग किया जाएगा। इस सूत्र से यह कहेगा कि ठीक है, अब इसका हमने नामकरण कर लिया कि अपादान का नामकरण हो गया, तो उसको अपादान में पंचमी का प्रयोग कर लीजिए। दो सूत्र हैं मात्र, और इनको ही आज आ, सही से समझाऊंगा मैं, और दो तीन उदाहरण भी दूंगा। ये संज्ञा विधायक सूत्र है ध्रुवम अपाय अपादानम। ध्रुव की अपादान संज्ञा होती है, ध्रुव वह है जहां से वस्तु अलग होती है, और अपादान संज्ञा होने पर अपादाने पंचमी से panchami vibhakti का प्रयोग कर लिया जाता है। अब मैं इसके दो एक उदाहरण देता हूं तो बातें और साफ हो जाएंगी। चलिए पहले इसी उदाहरण को ले लेते हैं हम।
वृक्ष से पत्ते गिरते हैं, वृक्ष से पत्ते गिरते हैं। तो गिर रहे हैं, क्या चीज गिर रही है ये देखिए, पत्ते गिर रहे हैं, पत्ते अलग हो रहे हैं। पहले देखना है कि कौन सी चीज पृथक हो रही है। जब हमें पृथक समझ में आ जाएगा फिर देखना कहां से पृथक हो रही है। तो हम देख रहे हैं कि वृक्ष से पृथक हो रहे हैं पत्ते, जहां से जो वस्तु पृथक होती है उसकी अपादान संज्ञा हो जाती है। तो वृक्ष की क्या हो जाएगी? अपादान संज्ञा हो जाएगी। किस सूत्र से? ध्रुवम अपाय अपादानम, इस सूत्र से अपादान संज्ञा हो जाएगी और इससे पंचमी विभक्ति का प्रयोग कर लिया जाएगा। किस सूत्र से? अपादाने पंचमी, इस सूत्र से पंचमी विभक्ति का प्रयोग कर लिया जाएगा। तो क्या बन जाएगा? वृक्षात पत्ते गिरते हैं, वृक्ष से पत्ते गिरते हैं, तो पत्ते की क्या आ जाएगी? पत्राणि पतंती, वो ज्यों की त्यों प्रयोग कर लिया जाएगा। वृक्ष से पत्ते गिरते हैं, वृक्षात पत्राणि पतंती। ठीक है, चलिए हम अगला उदाहरण देखते हैं। देखिए दूसरा उदाहरण देखते हैं हम। पहाड़ से बकरियां उतर रही हैं। ठीक है, अब यहां देखिए बकरियां उतर रही हैं, बकरियां अलग हो रही हैं। उतरने का मतलब अलग ही होना है। कहां से अलग हो रही हैं, कहां से उतर रही हैं? पहाड़ से। तो पहाड़ में क्या हो जाएगी? पहाड़ की अपादान संज्ञा हो जाएगी और अपादान पंचमी से इसमें पंचमी का प्रयोग कर लिया जाएगा। पर्वतात अजाह अवरोहंति। ठीक है, पहाड़ से बकरियां उतर रही हैं, पर्वतात अजाह अवरोहंति, इस तरह से ये प्रयोग कर लिया जाएगा। आगे उदाहरण देखते हैं। दौड़ते हुए घोड़े से गिरता है, दौड़ते हुए घोड़े से गिरता है। देखिए गिरने की जो क्रिया है अलग होने की, वो कहां से है हमको देखना है। कोई अलग कहां से हो रहा है, कहां से गिर रहा है? घोड़े से, है ना। तो घोड़े में क्या हो जाएगी? अपादान संज्ञा हो जाएगी और पंचमी का फिर इसमें प्रयोग कर लिया जाएगा। तो क्या आ जाएगा?
धावतः अश्वात् पतति। इसमें पंचमी का प्रयोग करते ही वाक्य बिल्कुल सही हो जाता है। ठीक है, धावतः अश्वात् पतति। उम्मीद है अब आपको थोड़ी सी बातें साफ हुई होंगी। इसमें कुछ है नहीं ज्यादा, एक चीज को याद रखना है कि ये अपादान संज्ञा करता है जिससे वस्तुएं अलग होती हैं उस स्थान की। अपादान पंचमी से उस स्थान पर पंचमी विभक्ति का प्रयोग कर लिया जाता है। ठीक है, एक दो उदाहरण और देखने देने की कोशिश कर रहा हूं मैं इसमें। बहुत सरल है ये तो। गांव से आता है, गांव से आता है तो गांव से क्या हो रहा है, उसका पृथक्करण हो रहा है, अर्थात अलग हो रहा है वो। तो कहां से? गांव से। तो गांव की क्या होगी? अपादान संज्ञा हो जाएगी और अपादान पंचमी से उसमें पंचमी विभक्ति का प्रयोग हो जाएगा। तो क्या बन जाएगा? ग्रामात आयाति। चलिए, ये बहुत छोटा सा था, दो सूत्र लिए मैंने, उम्मीद है आपको सही से समझ में आ गया होगा। आज के इतना ही।